Hello and welcome to Techinfo YT. तो प्रीवियस वीडियो में हमने यहाँ पर प्रोफाइल इमेज जो है ऐड की थी, यानी यूजर अब क्या कर सकता है, उसकी प्रोफाइल को अपडेट कर सकता है। तो यहाँ पे आप जो है इस पर क्लिक करेंगे ना तो आप डबल से इसको चेंज कर सकते हैं। तो ऐसा नहीं है कि यहाँ पर एक बार ये अपलोड हो गई तो चेंज नहीं हो सकती। तो यहाँ पे सिंपली आपको क्लिक करना है, फिर से जो है यहाँ पर चेंज के लिए पॉपअप आएगा, आप जो है इसको चेंज कर सकते हैं। अब हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं, देखिए प्रोफाइल का पेज तो हमारा कंप्लीट हो चुका था, इसमें सिर्फ स्टाइलिंग जो है बाकी थी, तो आप अपने हिसाब से वो कर सकते हैं। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, फॉलो अनफॉलो और कुछ ऐसी चीज़ें हम यहाँ पर ऐड करेंगे। जैसे कि हम चलते हैं डैशबोर्ड पेज पर और मैं लॉग आउट हो जाता हूँ पहले, क्योंकि यहाँ पर सेशन क्लोज हो गया होगा। मैं फिर से लॉगिन कर लेता हूँ, लॉगिन, और यहाँ पर हम चलते हैं डैशबोर्ड पेज पर। तो देखिए डैशबोर्ड ओपन हो चुका है और यहाँ पर जो साइड बार था, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो है सजेशन शो करेंगे। किस चीज़ का, देखिए जैसे आपने कोई भी सोशल नेटवर्किंग साइट देखेंगे, Instagram देखा होगा, तो वहाँ पे नीचे जो है सजेशन का ऑप्शन शो करता है फॉलो अनफॉलो का। तो सेम उसी तरीके से हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो है साइड बार में फॉलो अनफॉलो के लिए जो है यहाँ पर कोड लिखेंगे। तो पहले हम बैक एंड में कर लेंगे, उसके बाद में हम फ्रंट एंड पर काम करेंगे। तो चलते हैं वापस विजुअल स्टूडियो कोड में। लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, पहले एक राउट क्रिएट करेंगे। तो चलते हैं राउट में और ऑथेंटिकेशन में ही इसको हम क्रिएट कर लेंगे। यहाँ पे जो है ऐड कर देते हैं, जैसे कि यहाँ पे सजेशन के लिए कर देता हूँ मैं सजेशन, और पीपल सजेशन कर लेते हैं इसको, क्योंकि यहाँ पर क्या होने वाला है, पीपल का सजेशन हमको मिलने वाला है। और इसके लिए हम जो है एक राउट क्रिएट करेंगे, राउटर डॉट गेट, क्योंकि गेट मेथड है, सारे प्रोफाइल्स हमको गेट करने हैं। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसका नाम रख देंगे फाइंड पीपल, या फिर सजेस्ट पीपल भी आप कर सकते हैं। तो इट्स अप टू यू आपको क्या यूज़ करना है। और साथ ही में जो है रिक्वायर साइन इन, इसमें भी हम ऐड कर देंगे ताकि सिर्फ लॉगिन यूज़र को ही यहाँ पर सजेशन शो करें। और यहाँ पर हमको क्या करना है, कंट्रोलर ऐड कर देना है। तो कंट्रोलर का नाम भी हम रख देंगे फाइंड पीपल कंट्रोलर, और इसको भी हमको क्रिएट करना है। तो मैं यहाँ से इसको कॉपी कर लेता हूँ, कॉपी, और यहाँ पर इंपोर्ट में जो है ऐड कर देंगे। अभी सेव नहीं करेंगे वरना हमको एरर शो करेगा। अब चलते हैं यहाँ पर कंट्रोलर्स के अंदर, और हमारे पास है ऑथ कंट्रोलर। तो नीचे हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसको क्रिएट कर लेंगे। तो मैं कमेंट कर देता हूँ साथ ही में सजेशन, और अगेन पीपल सजेशन है, यहाँ पे हम क्रिएट कर लेंगे। Export const find people controller equal to arrow function, इतना बना के इसको सेव कर लेते हैं पहले, सेव। तो यहाँ पर ऑथ राउट को भी अब हम सेव कर सकते हैं, सेव कर लेंगे तो देखिए यहाँ पे कोई भी एरर हमको देखने नहीं मिलेगा, सक्सेसफुली ये जो है कोड कंपाइल हो जाएगा। तो इस फंक्शन को हम एसिंक बना लेंगे, सो एसिंक, और इसके अंदर रिक्वेस्ट एंड रिस्पॉन्स हम ऐड कर देंगे। अब यहाँ पे हमको क्या करना है, सबसे पहले जो ट्राई कैच ब्लॉक का इस्तेमाल करना है ताकि अच्छे से जो है एरर को भी हम हैंडल कर पाए। कंसोल डॉट लॉग कर लेंगे हम यहाँ पर कैच के अंदर एरर को।
और बाकी कुछ भी हम इसमें भी सेंड नहीं कराएंगे। फिलहाल हमको क्या करना है, यहाँ पे जो है सबसे पहले फाइंड करना है यूज़र की आईडी को, क्योंकि हम नहीं चाहते जो सेम यूज़र है वो खुद को ही वहाँ पर सजेशन में पाए। यानी कि अगर यहाँ पर सजेशन में वो जाए और ख़ुद का ही आईडी आएगा तो कैसा लगेगा, तो हमको ये प्रिवेंट करना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यूज़र की आईडी जो है गेट कर लेंगे। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे एक वेरिएबल क्रिएट कर लेता हूँ, users equal to await user model dot find by ID, और यहाँ पर हमारे पास आएंगे request dot user dot underscore I D, और इसको हम सिंगल यूज़र कर लेंगे क्योंकि एक ही यूज़र के लिए है ना, तो हम यहाँ पे यूज़र कर लेंगे इसको। उसके बाद में हमको क्या करना है, यहाँ पे एक वेरिएबल क्रिएट करना है, यूज़र फॉलो कर रहा है उसको जो है गेट कर पाए, तो यहाँ पे आप कमेंट भी ऐड कर दें फॉलोइंग यूज़र, ताकि आपको भी पता चले। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक वेरिएबल बनाएंगे लेट फॉलोइंग, और ये गेट कर लेंगे हम यूज़र के अंदर से, तो यूज़र डॉट फॉलोइंग, क्योंकि फॉलोइंग का हमने मॉडल में बनाया था। देखिए एक बार हम चेक कर लेंगे, ये रहा मॉडल, यूज़र मॉडल, और इसके अंदर देखिए पे फॉलोइंग का एरे ऑफ ऑब्जेक्ट। तो ये चीज़ हमको यहाँ पर ऐड कर देनी है, तो वो हमने ऐड कर दिया है। अब इसको गेट करने के बाद हमको क्या करना है, यहाँ पर जो है फिर से जो है इसको पुश करा देना है। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ फॉलोइंग डॉट पुश, क्योंकि एरे है ना, अभी आपको बताया मैं एरे ऑफ ऑब्जेक्ट है, तो उसमें हम पुश करा सकते हैं। किसको पुश करा देंगे, user dot underscore I D को। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, सजेशन के लिए शो करेंगे, तो const people equal to await करना है हमको। अवेट किस चीज़ का करेंगे हम, यहाँ पे यूज़र मॉडल के अंदर से हमको फाइंड करना है, यूज़र मॉडल डॉट फाइंड, और इसके अंदर हम क्या करेंगे, अंडरस्कोर आईडी के बेसिस पे फाइंड करेंगे, और हम यहाँ पे एग्रीगेशन का इस्तेमाल करेंगे। सो एग्रीगेशन का फ्रेमवर्क आपको नहीं पता, मोंगूस में या फिर मोंगोडीबी में हम क्या कर सकते हैं, क्यूरीज हमको मल्टीपल क्रिएट करना है तो हम एग्रीगेशन का इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पे जो है ना हम एन आई एन का यूज़ करेंगे, तो dollar N I N not include का जो है हम यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे, और उसके अंदर जो है यहाँ पे हम फॉलोइंग को ऐड कर देंगे, और इसके बाद में जो है लिमिट सेट कर देंगे। सो लिमिट आपको ऐड कर देना है, मैं यहाँ पे सिक्स तक की लिमिट लगा देता हूँ, आप चाहे तो टेन तक की लिमिट यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। इसके बाद में हम यहाँ पे एक रिस्पॉन्स सेंड कर देंगे, रेस डॉट सेंड, या फिर जेसन रिस्पॉन्स है ना, तो जेसन कर देंगे इसको, और इसके अंदर जो है पीपल को पास करा देंगे। यहाँ पे आपको पीपल ऐड कर देना है, प्रॉप हो गया, सॉरी पीपल है ना ये, और इसको सेव कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा जो है कंट्रोलर क्रिएट हो चुका है। अब हमको क्या करना है, सिंपली जो हमारे फ्रंट एंड पे काम करना है। इसके लिए हमको जो है कंपोनेंट अलग से क्रिएट करना पड़ेगा और उसको शो कराना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं कंट्रोलर फिर से आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। हमने यहाँ पर फाइंड पीपल के नाम से एक कंट्रोलर बनाया। सबसे पहले हमने यूज़र को गेट किया कि कौन से यूज़र का है ये, तो उसकी आईडी हमने यहाँ पर गेट कर ली ताकि उसको जो हम प्रिवेंट करें। तो यहाँ पे हमने यूज़र को गेट कर लिया। उसके बाद हमने एक वेरिएबल बनाया है ताकि उसमें हम गेट कर पाए फॉलोइंग को। अगर ऑलरेडी फॉलो करता है जिसको, तो वो भी शो नहीं होना चाहिए, इसीलिए हमने यहाँ पर उसको जो है पुश करा दिया। देख सकते हैं आप नीचे पुश के अंदर हमने यूज़र की आईडी जो है पास करा दी। और इसके बाद में हम जो है यूज़र मॉडल के थ्रू डेटाबेस में जितने भी अकाउंट्स है उसको जो है हम वहाँ पे सजेशन में शो करा सकते हैं। तो बाद में हम देखेंगे इसको रैंडमली भी क्रिएट करेंगे और फिर आप चाहे तो इसमें मल्टीपल एल्गोरिथम्स भी क्रिएट कर सकते हैं सजेशन के लिए, जैसे कि इंटरेस्ट बेस्ड भी होता है, फिर रीजन बेस्ड भी होता है, या फिर सिटी बेस्ड जो होता है ना, तो उस हिसाब से भी आप जो है शो करा सकते हैं। तो फिलहाल पहले नॉर्मल फंक्शनैलिटी हम यहाँ पर देख लेंगे। सो आई होप यहाँ तक के आप जो है कंप्लीट करके रखेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसके यूआई पर काम करेंगे और वहाँ पे डेटा को फैच करा के लाएंगे। तो मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।